हेलो भाइयों, कैसे हो? तो India versus England four test match का पहला दिन खत्म हो गया है और इंग्लैंड ने सात विकेट के नुकसान पर 302 रन बना लिए हैं। Joe Root 106 रन पर तो ऑली रॉबिन्सन 31 रनों पर not out है। तो चलो शुरू से शुरू करते हैं। दो टेस्ट मैचों के बाद पहली बार रोहित भाई ने टॉस हारा, उन्होंने बॉलिंग चूज की। <laughs> मतलब बेन स्टोक्स ने टॉस जीतकर बैटिंग ली। टॉस के वक्त रोहित भाई ने कहा, मैं जानबूझकर ये टॉस हारा हूँ, वरना इंग्लैंड वालों की मेंटल हेल्थ पानी में चली जाती, छपाक। क्योंकि ये लोग ये कहकर रोने लगते कि मैच तो जीतने नहीं देते, पर टॉस भी नहीं जीतने देते यार, क्या करें हम, मर जाए। खैर, तो इस मैच में बूम बूम बुमराह भाई को रेस्ट देने की वजह से आकाशदीप को टीम में डेब्यू करने का चांस मिला। आकाश भाई को टेस्ट कैप मिलने के बाद उन्होंने अपनी माँ के पैर छुए और वो ब्यूटीफुल मोमेंट ट्विटर पर वायरल भी हो गया। अपनी माँ की ब्लेसिंग्स की वजह से आकाश भाई ने अच्छा परफॉर्मेंस भी किया, उसकी बात हम आगे करेंगे, पर पहले पिच की बात कर लेते हैं। तो रांची की पिच देखकर लगा कि किसी ने दो दिन पहले ही इस पर खेती की है। इतने क्रैक थे कि उन्हें देखकर मुझे वर्ल्ड कप हारने के बाद इंडियन फैंस के दिल में जो क्रैक्स पड़े थे उनकी याद आ गई। मैंने सोचा डेढ़ दिन में हमारे स्पिनर्स मैच खत्म कर देंगे, ऐश अन्ना मैच में दस विकेट लेंगे, स्पिनर्स बैट्समैन को बॉबी देओल की तरह नचाएंगे, पर मैच में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पिच दिखने में तो किसी इंडियन ड्रामा सीरियल की डेंजरस सास जैसी दिख रही थी, लेकिन विवाह की पूनम की तरह संस्कारी निकली। लगता है किसी ने पिच के ऊपर ऊपर से बस क्रैक की डिजाइन बना दी है। तो देखते हैं आगे पिच कैसे बिहेव करती है, क्या संस्कारी बहू से डेंजरस सास बन जाएगी, ये तो हमें आगे ही पता चलेगा। खैर, तो मैच स्टार्ट हुआ और पिछले मैच में डेढ़ सौ रन बनाने वाले बेन डकेट को आज एक एक रन बनाने के लिए तरसना पड़ा। दूसरी तरफ जैक क्रॉली को भी आकाशदीप ने बोल्ड करके अपना डेब्यू विकेट ले लिया था और उसके बाद रणवीर सिंह वाली एनर्जी के साथ उन्होंने सेलिब्रेट भी किया। <laughs> लेकिन भगवान मौत दे दे पर ऐसा लक ना दे कि डेब्यू मैच में बोल्ड करके अपना पहला विकेट लेने के बाद वो नो बॉल हो जाए। मैं तो आज तक अपने आप को अनलकी समझता था, पर यह देखकर मुझे याद आया कि सच में दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कितना कम है। पर आकाश भाई ने कुछ ही देर बाद अपने दुख को खुशी में बदलते हुए बेहतरीन कमबैक किया और इस बार एक ही ओवर में उन्होंने दो विकेट ले लिए। पहले बेन डकेट को आउट कर दिया और दो बॉल बाद ही जिस तरह ब्लैकबेरी फोन डिसअपियर हो गया है, वैसे ही ऑली पोप को भी गायब कर दिया। इंग्लैंड का स्कोर सैंतालीस पर दो विकेट था। इसी बीच एक बार जडेजा की बॉल पर भी क्रॉली के अगेंस्ट अपील हुई थी, लेकिन अंपायर कॉल ने उन्हें बचा लिया। तो बेन स्टोक्स भाई, अब आपका क्या ख्याल है अंपायर कॉल पर?
मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला।
खैर, तो आकाश भाई सिर्फ दो विकेट्स में खुश नहीं हुए, अगले ही ओवर में उन्होंने जैक क्रॉली को भी बोल्ड कर दिया और इस बार उन्होंने सेलिब्रेशन करने के पहले अंपायर से पूछा कि भाई नो बॉल तो नहीं है, और इस बार कोई नो बॉल नहीं था, इसलिए जैक क्रॉली को बयालीस रन बनाने के बाद पवेलियन जाना पड़ा। मां के आशीर्वाद से आकाश भाई ने डेब्यू में ही तीन विकेट ले लिए। फिर जॉनी बेयरस्टो ने रूट के साथ मिलकर बावन रनों की पार्टनरशिप की। बेयरस्टो ने एक छक्का भी मारा। अड़तीस रनों पर अश्विन ने उनको भी आउट कर दिया और इसी के साथ ऐश अन्ना ने इंग्लैंड के अगेंस्ट अपने सौ विकेट पूरे कर लिए। और अब ऐश अन्ना एशिया के पहले ऐसे प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने किसी भी अपोनेंट के अगेंस्ट हजार रन और सौ विकेट लिए हैं। A great achievement.
खैर तो फिर बेन स्टोक्स भैया भी सिर्फ छह बॉल खेलने के लिए आए थे तो उनको भी जड्डू भाई ने लंच करने के लिए भेज दिया। अंपायर ने कहा, सिर्फ अकेले उसको ही क्यों भेज रहे हो लंच के लिए, हम सब भी चलते हैं ना। और इसी के साथ लंच तक इंग्लैंड का स्कोर 112 पे पांच विकेट था। यहाँ से हर कोई सोच रहा होगा कि रूट भी फॉर्म में नहीं है तो इंग्लैंड ज्यादा से ज्यादा एक या डेढ़ सेशन खेलकर निपट जाएगा, पर लगता है रूट भाई को वो स्टूपिड शॉट वाली बात सीधा दिल में लग गई है। जितना इस आदमी ने एमडीएच के मसालों को प्रमोट नहीं किया है ना, उससे भी ज्यादा आज रूट भाई ने टुक टुक खेलकर टेस्ट को प्रमोट किया है। देखो भाइयों, मुझे तो लगता है कि नथिंग is better than दोपहर की नींद और रात की नींद, सुबह की नींद भी और हाँ शाम की नींद भी, बट रूट की inning was better than that. मुझे लगता था कि दुखी होने के बाद एक बार फिर से खुश होना ही सबसे बड़ा कमबैक होता है, पर उससे भी बड़ा कमबैक आज रूट ने किया है। जिस रिपोर्टर ने रूट के शॉट को स्टूपिड कहा था, देखना अब वही रूट की तारीफ भी करेगा। मैंने भी कहा था, है ना, मैं भी तारीफ कर रहा हूँ। खैर तो रूट की बैटिंग देखकर बैज़बॉल को क्रिटिसाइज करने वाले माइकल वॉन ने भी कहा, finally the common sense ball has arrived. तो रूट की इस इनिंग्स की वजह से और फोक्स ने भी उनका साथ दिया, इस वजह से इस सीरीज में पहली बार इंग्लैंड ने विकेटलेस सेशन निकाला और 80 के करीब रन भी बनाए। तीसरे और आखिरी सेशन में बैटिंग करने आते ही सिराज ने फोक्स का विकेट लेकर इंडिया को ब्रेक थ्रू दिलाया और 113 रनों की पार्टनरशिप का अंत हुआ। इसके बाद टॉम हार्टली ने भी कुछ मौल्यवान 20 रनों की पार्टनरशिप की रूट के साथ, फिर सिराज भाई ने उनको भी आउट कर दिया। लगा कि आज ही हमारे बॉलर्स टेलेंडर्स को निपटा देंगे, बट ऑली रॉबिन्सन का प्लान कुछ और ही था, वो अभी भी not out है। पर ये देखो भाई, और वो भी आग बंद करके देखना, क्यों आग बंद करने के बाद भी आउट लग रहा है ना, पर नहीं, अंपायर ने इसे not out दे दिया। मुझे तो आज समझ ही नहीं आ रहा था कि अंपायर्स को क्या हो गया है, उंगली ही नहीं उठा रहे थे यार। किसी ने उनकी उंगली पर 10 केजी का डंबल तो नहीं बांध दिया था जो उनसे उठ ही नहीं रही थी, या फिर कल रात को बेन स्टोक्स ने अंपायर्स को कोई पार्टी वार्टी दी थी। यार आज जैक क्रॉली को अपने डिफेंस पर जितना भरोसा नहीं था ना, उतना अंपायर पर था कि वो मुझे बचा लेगा। जो आकाशदीप भाई की नो बॉल भी थी ना, वो लाइन पर पैर था उनका, और लाइन बिलोंग्स टू अंपायर, मतलब अगर अंपायर नो बॉल ना भी देता तो भी सही ही डिसीजन होता, पर पता नहीं अंपायर्स को क्या हो गया था, दिख ही नहीं रहा था यार कुछ उनको। मेरा तो ये सजेशन है उनको कि स्ट्रॉबेरीज खाया करो, आंखें अच्छी होगी। खैर तो दिन खत्म होते होते रूट ने भी अपनी थर्टी फर्स्ट टेस्ट सेंचुरी पूरी कर ली, जिसमें से 10 तो उन्होंने इंडिया के अगेंस्ट ही बनाई है। रूट ने 19,000 इंटरनेशनल रन्स भी कंप्लीट कर लिए हैं। तो अभी तो मैच इंग्लैंड ने जो 112 पे 5 विकेट के बाद कमबैक किया है, उस वजह से 50-50 हो गया है, पर देखते हैं आगे क्या होता है। तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।